संगजी वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते अजटो हड़े नाल तांतां श्री गुरु नानक देव जी दी साखी वली कंदारी दी सांज पारे हाँ हाँ जी संगजी असीस बक्षने बगदाद तो बापस मुड़ दे हुए गुरु जी अते मरदाना हिंदोस्तान बापस आ गए लोकान नामदान दे गभ़े वाक्षदे हुए ओ उस स्थान ते पुझे जिस नगर नो हसन अबदाल किहा जांदा सी पेंड हासन अबदाल एक उची पहाड़ी दी टलान हेट वसया होया सी एथे ही एक उची पहाड़ी उते वली कंदारी नामी फकीर रहिंदा सी जेड़ा अपने जादू टूणें करके बहुत परसेद सी उस दी रहाइश नेड़े ही एक चस्मा सी जेस दा पाणी एक बड़े स्रोबर वेचे खठा होंदा सी अते श्रोबर पर जान नाल बादू पाणी पहाड़ी तो थले आजान दा सी जेस तो पेंड़े लोग पीन वास्ते कड़े पर लें दे सन गुरू जी एक पहाड़ी दी ओट वेच बैठ गए वो थे उनाने मर्दाने नूरबाब जौन लेके हा अते आप इलाही शब्दा गाइन कान लगबे पेंड़े लोका ने जद ए इलाही शब्द सुनेया थां ओ गुरू जी दे पास आहाँ 71 हुए एस मन महुने कीर्थन नू सुनके ओ कीले गए गुरू जी ने फिर उनानों नेक कमाई करना थे प्रभूदी अराधना करन दे सिख्या दे ओ रोज गुरू जी दे सासंग बेच आउन लगपए जद फकीर वली कंदारी पास लोग जानों खट गए ताओ बहुत क्रोध बिचाया ओ पेण दे लोकानों सब किसी खोना चौंदा सी इसलिए उसने तिलावदा पाणी हेठा डिकन तो रोख देता पाणी दी का अठकान पेण दे लोक ब्राग गए मरदाने नू भी बहुत प्यास लगगी सी गुरू जी ने उसनों समझाया कि ओद्र पहाड तेक चश्मा है जिस वेच काफी पाणी है पर उस पाणी दा मालक वली कंदारी बनिया बैठा है पर ओ एक फकीर है जे तुसी उसनों बेंती करोगे ताँ ओ जरूर तो हनों पीन जोग पाणी देवेगा मरदान ना पहाड चड़दा होया वली कंदारी पास पुझा आते कोठ पाणी दी बेंती कीती पर वली कंदारी कटक के बोलेया जिस वकीर दा तुस चेला है कियो तेनों पाणी नहीं प्यासकदा मरदान ना प्यासदा मारया फिर गुरु जी पास पुझ गिया गुरु नानक देव जी ने उसनों फिर बेंती कार्ण वास्ते पेज़ेया पर मर्दान ना दुझी वारवी नराश होके आगया फिर गुरु जी ने संगत वेच बैठे कोज व्यक्तियानों अदेश दिर्ता क्यों एक खास पत्थर नों उखाडन जादूनों लोका ने उस पत्थर नों पुटेया था एक वड़ा सोमा पाणी दा वैत रया वली कंदारी दा उस रोबर बिल्कुल सुक गया वो गुसे विच लाल पीला हो गया अपनी करामाती शक्ती नाल उस ने एक वड़े पत्थर नों गुरुजी वल रिड़ेया तांकि उपत्थर थल्ले कुछल के मर जान पर जादो पत्थर रिड़दा गुरुजी वल आया था गुरुजी ने अपना हाथ उस पत्थर अगे कार दिता अते पत्थर उथे ही रोक गया गुरु जी दे पंजा उस पत्थर वे चता सगया गुरु जी दे पंजे दा निशान हाले भी उस पत्थरों ते ठिक्या होया है जद गुरु जी दे इस अनोखे कौतक दा पता पेंडवाले नू लगा तो गुरु जी दी चर्णी आ लगे गुरु जी ने केबल उनानों ही पाणी नहीं सी दिता बलके प्रबूदी किर्पा नाल उनादिय फसलां वी पाणी दा अनांद मान रही हैं सन वलीकंदारी दा शुरोबर बिल्कुल सुख गया क्योंकि जड़ा पाणी वलीकंदारी दे शुरोबर तक जानधा सी उसे दाही हेठा चलन लग पया जद वलीकंदारीनों इना सारे कौतकांदा ग्यान होया तो ओ बड़ी निमरता आते प्यार नाल गुरुजी दे चरना उते टै पया अते अपनी कीती ते माफी मंगन लगा गुरुजी ने उसनों समझाया के सानों मंग के खान दी आदत छड़ देनी चाहीदी है एक अल्ला दे नादा सिमरन करना चाहीदा है अते राबदे बंद्यानों प्यार करना चाहीदा है वलीकंदारी गुरुजी दा सिख बन गया गुरु जी उपदेश देके अगे चल पए संगत जी ये ते हाज दी सांज पहुंदेयां अगर कोई गलती होगी होगे ता माफ करना जे तो हानू वीडियो चंगी लगी था इसनू लाइक अधे चैनल लो सब्सक्राइब करना